नमस्ते friends, Mrs homemaker with new ideas में आपका स्वागत है। आज मैं आपको कच्चे आम की khattimithicandy बताने जा रही हूँ। बहुत ही आसान recipe है, साथ ही साथ बहुत ही टेस्टी recipe है फ्रेंड्स, एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने ढाई सौ ग्राम आम को आधे घंटे के लिए पानी में भिगो कर रख लिए थे। आधे घंटे के बाद इसे पोंछ लूँगी और छील कर इसे फ्रेंच फ्राइज़ की तरह लंबे टुकड़ों में काट लूँगी। देखिए इस तरह से हमें काटना है, यानी ना ज़्यादा पतले हो ना बहुत ही मोटे हो। और ध्यान रखें, आम हमें टाइट लेने हैं, नरम आम नहीं लेने हैं। सारे टुकड़ों को हमने इस तरह से काट लिया है। अब हम गैस पर एक पतीले में पानी चढ़ाएँगे। पानी जब उबल जाए तब इसमें हम आम के टुकड़ों को एक से दो मिनट के लिए उबालेंगे। हमें इसमें पानी में कुछ नहीं डालना है और आम को ज़्यादा देर उबालना भी नहीं है, वरना आम बहुत सॉफ्ट हो जाएँगे। एक दो मिनट हो चुके हैं, अब इसे स्ट्रेनर में निकाल देंगे और गर्मा गर्म ही एक दूसरे सूखे बर्तन में निकाल लेंगे। अब उबले हुए आम को ये टुकड़े को जिस बर्तन में डाला है उसमें हम डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम चीनी डालकर हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे और ढक कर रख देंगे। दो दिन तक हमें इसे इसी सिरप में रखना है और बीच-बीच में चलाते रहना है। दो दिन हो गए हैं, देखिए चीनी पूरी तरह पिघल चुकी है। अब इसे हम एक थाली या ट्रे में निकाल लेंगे। बहुत ही हल्के हाथों से निकालिएगा फ्रेंड्स, वरना टूट जाएँगे आम के टुकड़े। सारे टुकड़े को हमने थाली में फैला लिया है। अब इसे हम धूप में एक से दो दिन रखेंगे ताकि अच्छी तरह से सूख जाएँ। इस चाशनी को आप फेंकेंगे नहीं, इसे आप नींबू का शरबत या फिर आम पन्ना वगैरह में इस्तेमाल कर सकते हैं। दो दिन के धूप में दिखाने के बाद देखिए फ्रेंड्स, आम के टुकड़े अच्छी तरह सूख गए हैं। अब इसे हम शुगर पाउडर से कोट कर देंगे ताकि ये एक दूसरे से चिपके नहीं। अगर आप ज़्यादा मात्रा में बना रहे हैं तो इसे आप एयर टाइट कंटेनर में शुगर पाउडर से कोट करके स्टोर कर लीजिए। आशा करती हूँ आपको ये recipe पसंद आएगी। बहुत ही स्वादिष्ट Mango Candy है फ्रेंड्स। आप इसे मुखवास की तरह भी कभी-कभी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिए फ्रेंड्स, आपको बहुत पसंद आएगा और आप बनाकर निराश भी नहीं होंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और तथा मेरे चैनल पर ज़रूर विजिट करिए। और भी बहुत सारे डिफरेंट टाइप के वीडियोज़ हैं। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, धन्यवाद।